हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं Saurabh kharkwal आप लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सॉरी बच्चों, कल वीडियो नहीं आ पाई क्योंकि दो तीन दिन से मेरी तबीयत बहुत ख़राब चल रही है। तो कल मैंने ब्लड टेस्ट कराया था तो उसमें टाइफाइड निकला है, लेकिन फिर भी मतलब कोशिश कर रहा हूँ कि पेन किलर दवाइयाँ खा के यार आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊँ। कल बहुत ज़्यादा ही दिक्कत हो गई थी और लाइट भी नहीं थी यार। हमारे जो पिथौरागढ़ जहाँ मैं रहता हूँ ना, यहाँ बहुत बारिश होने की वजह से बहुत सारे पेड़ गिरे तो लाइट नहीं थी। आज अभी मुश्किल से लाइट आई है। तो बाकी आप लोगों को मैं बता दूं कि मैंने क्लास ट्वेल्थ की कंप्लीट Physics स्टार्ट की है और हमारा चैप्टर नंबर फर्स्ट चल रहा है इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड, ठीक है। लास्ट टॉपिक हमने पढ़ा था torque on a dipole in uniform electric field. अगर आप लोगों ने इससे पुराने लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप लोग हमारी प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिए इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड की, सब सीक्वेंस में देखना, चीज़ें समझ में आ जाएगी। और आप लोगों को अगर हमारे notes चाहिए ऑफलाइन तो आप मेरे इस नंबर से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और मुझे बता दीजिएगा सर मैं आपका ऑनलाइन वाला स्टूडेंट हूँ, तो मैं आप लोगों को डेली वीडियो लेक्चर और notes प्रोवाइड कराऊंगा, मतलब आप लोगों को हमारे group से ऐड कर दूंगा, ठीक है। बाकी वीडियो हमारी जो है डेली छः बजे आती है, आप लोगों को ये पता होना चाहिए। बाकी आगे बढ़ते हैं, थोड़ा एनर्जी नहीं है बट फिर भी पूरे जोश के साथ आप लोगों को पढ़ाऊंगा। तो आज हम पढ़ने वाले हैं torque on a dipole in uniform electric field. तो जनरली मैंने आपको बताया था कि जब किसी electric dipole को uniform Electric Field पे रखते हैं तो उस डाइपोल पे लगने वाला जो टॉर्क है इसका फॉर्मूला होता है tau equal to P E sine theta, ठीक है। अब इसमें क्या चीज़ क्या होती है सुनना, इसमें P होता है आपका डाइपोल मोमेंट, इसमें P होता है आपका डाइपोल मोमेंट जिसकी value Q into two L के बराबर होती है। टू एल डाइपोल की लेंथ होती है, Q dipole के किसी एक पोल के चार्ज का मैग्नीट्यूड होता है, E आपका Electric Field हो गया, थीटा आपका डाइपोल मोमेंट और Electric Field के बीच बनने वाला एंगल होता है। इसके बाद मैंने एक स्पेशल केस वाली कंडीशन बताई थी जहां पे मैं आपको बताया था कि आपका जो मैक्सिमम टॉर्क है, कभी-कभी पूछता है कि मैक्सिमम टॉर्क बताओ, तो मैक्सिमम टॉर्क का फॉर्मूला होता है dipole moment P times electric field के बराबर। ये दो चीज़ आप लोगों को आनी चाहिए आज के Numericals के लिए, ठीक है। तो बढ़ते हैं न्यूमेरिकल में, कलर चेंज कर लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। क्वेश्चन में बोल रहा है कि an electric dipole when held at 30 degree with respect to a held है with respect to a uniform electric field of 10 to the power 4 Newton per coulomb experiences a torque of 9 into 10 to the power minus 26 Newton meter। मतलब एक डाइपोल है जिसका Electric Field के साथ बनने वाला एंगल दिया हुआ है 30 डिग्री, इसका मतलब थीटा इक्वल टू कितना दिया हुआ है 30 डिग्री। मतलब मान लो कि कोई ऐसा आपका uniform Electric Field है, ठीक है, जिस Electric Field की वैल्यू भी दी है आपको, कितनी दी है भैया, 10 to the power 4 newton per coulomb, ठीक है, इतना Electric Field दिया है। तो जैसे ही आप इस डाइपोल को इस Electric Field में रखते हो ना बच्चों, इस तरीके से आपने एक डाइपोल को रखा Electric Field पे 30 डिग्री पे, तो डाइपोल पे एक टॉर्क लगता है। क्या लगता है? क्योंकि एक पोल पे इधर को फोर्स लगता है, एक पोल पे इधर को लगता है, तो डाइपोल पे लगने वाला टॉर्क भी दिया हुआ है अपने को। तो टॉर्क दिया हुआ है कितना, Nine into ten to the power minus twenty six newton metre, इतना टॉर्क लग रहा है डाइपोल पे। तो डाइपोल का डाइपोल मोमेंट बताओ कह रहा है, इसका मतलब पी इक्वल टू कितना होगा ये पूछा है आपसे, ठीक है ना। तो डाइपोल मोमेंट पूछा है तो डाइपोल मोमेंट निकालने का बहुत आसान तरीका है। अभी अभी मैंने आप लोगों को बताया था फॉर्मूला टॉर्क का कि टाउ इक्वल टू कितना होता है बताओ, पी ई साइन थीटा होता है, हम लोग जानते हैं टॉर्क का फॉर्मूला। तो यहाँ से डाइपोल मोमेंट पी पूछा है तो पी इक्वल टू कितना आ जाएगा, tau upon E sine theta, ठीक है। तो पी इक्वल टू टाउ की वैल्यू कितनी है देखो, nine into ten to the power minus twenty six है, तो nine into ten to the power minus twenty six upon E की जगह कितना आ जाएगा, ten to the power four, ठीक है, इंटू साइन कितना है भैया, थीटा कितना है, थर्टी डिग्री है, ठीक है। तो साइन कितना आ जाएगा, थर्टी आ जाएगा। तो अब थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं, ten to the power four ऊपर भेज दूँ तो ये आ जाएगा आपका P equal to nine into ten to the power minus twenty six तो था ही, ten to the power four ऊपर भेजोगे साइन बदल जाता है, माइनस फोर हो जाएगा, और साइन थर्टी की वैल्यू कितनी होती है बच्चों, वन बाई टू होती है, ठीक है। तो नीचे वाला टू भी ऊपर चले आएगा तो डाइपोल मोमेंट आ जाएगा पी इक्वल टू कितना, nine into two into ten to the power minus thirty, ठीक है। तो नाइन टू जा कितना होता है, एटीन, तो डाइपोल मोमेंट आ जाएगा eighteen into ten to the power minus thirty. तो ये आपका डाइपोल मोमेंट आ गया। अब जनरली आंसर जो हम लिखते हैं सिग्निफिकेंट फिगर वाले रूल से एक नंबर के बाद पॉइंट होना चाहिए, यहाँ पे पॉइंट होना चाहिए। तो अगर आप चाहो तो इसको खिसका सकते हो, देखो पॉइंट को लेफ्ट को खिसकाते हैं तो पावर में ऐड होता है, हाँ। तो इसको मैं अगर चाहूँ वन पॉइंट एट लिख रहा हूँ तो ten to the power minus thirty, left को खिसकाया ना एक नंबर तो प्लस वन करना पड़ेगा, तो आपका डाइपोल मोमेंट आ गया P equal to one point eight into ten to the power minus twenty nine coulomb metre, ठीक है। सेंटीमीटर नहीं है बच्चों, ये कुलम मीटर है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई समस्या अगर आप लोगों को है तो बताओ, वैसे तो इतना सिंपल सा क्वेश्चन है, नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन करने जा रहे हैं बच्चों। अगले क्वेश्चन में बोल रहा है an electric field consist of two opposite charges of magnitude, इसका मतलब क्यू दिया हुआ है चार्ज का magnitude one upon three into ten to the power कितना माइनस सेवन कुलम दिया हुआ है, सेपरेटेड बाई टू सेंटीमीटर। तो डाइपोल का जो सेपरेशन है हम इसको टू एल लेते थे बच्चों, तो टू एल दिया है टू सेंटीमीटर, मीटर में बदल दें तो आएगा two into ten to the power minus two metre, क्योंकि एस आई यूनिट सिस्टम में बदलना पड़ता है हम लोगों को कोई भी मैथमेटिकल कैलकुलेशन करने से पहले। The dipole is placed in in an electric field, electric field दिया है मतलब ई दिया हुआ है। अगर आपको समझ में नहीं आता है क्या चीज़ है, यूनिट देख लिया करो, newton per coulomb electric field की यूनिट होती है। तो ये दिया है three into ten to the power seven newton per coulomb, ठीक है ना। बोला what is the maximum torque, तो टाउ मैक्स पूछा है।
ठीक है, तो मैक्सिमम टॉर्क के लिए मैंने आपको लोगों को लास्ट लेक्चर बताया था, उसके स्पेशल केसेस बताए थे, वहाँ पे बताया था कि जो हमारा मैक्सिमम टॉर्क होता है ना बच्चों, इसका फॉर्मूला क्या होता है, टाउ मैक्स इक्वल टू होता है पी इंटू ई। अब आप बोलोगे हमें ई तो दिया है, पी तो दिया ही नहीं है, कोई बात नहीं, डाइपोल मोमेंट का फॉर्मूला तो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं ना, पी इक्वल टू कितना होता है, क्यू इंटू टू एल होता है, तो रख सकते हैं ना यहाँ पर को। तो मैक्सिमम टॉर्क कितना आ जाएगा बताओ, tau max equal to P की जगह क्यू इंटू टू एल आ जाएगा इंटू ई आ जाएगा, ठीक है। तो क्यू जो चार्ज है इसकी वैल्यू आपकी इतनी है, आप देखो फिर जरा ध्यान से, क्यू की वैल्यू है one upon three into ten to the power minus seven, ठीक है। उसके अलावा टू एल की वैल्यू कितनी है, टू एल की वैल्यू है two into ten to the power minus two, ठीक है। तो क्यू इंटू टू एल रख दिया, इंटू ई की जगह कितना रखेंगे, three into ten to the power seven, तो three into ten to the power seven, ठीक है। तो सारी वैल्यू रख दी, ई की जगह ई की वैल्यू रख दी, क्यू इंटू टू एल की जगह वैल्यू रख दी। कुछ कैंसिल हो रहा है, देखो ये थ्री से ये थ्री कैंसिल हो रहा है, ten to the power minus seven से ten to the power plus seven cancel हो गया, तो आंसर कितना बचा देखो तो टू बचा into ten to the power minus two, तो यही आ गया आपका मैक्सिमम टॉर्क। यूनिट क्या होती है टॉर्क की, जब तक आप यूनिट नहीं लिखोगे ना आंसर सही नहीं माना जाएगा, न्यूटन मीटर। तो ये आपका आंसर आ गया। आई होप कि आप लोगों को टॉर्क के बेसिक न्यूमेरिकल समझ में आए होंगे। बाकी थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, ठीक है, किसी नए टॉपिक के साथ। ओके।